तो फ्रेंड्स, कभी-कभी क्या होता है, जब हमारे पास कुछ इस तरह के सूट आते हैं, कभी-कभी ब्रॉडनेस बहुत ज़्यादा होती है गलों की, जैसे ये है सात इंच, सवा सात इंच लगभग ये ब्रॉडनेस है इसकी, और हमने इसको करना है लगभग छः इंच या साढ़े पाँच इंच। तो इसको आप कैसे करेंगे, क्योंकि हमने ये वर्क भी पूरा लेना होता है, ये वर्क यानी हमने कंधी भी देखिए, कंधी हमने ये तीन इंच तैयार लेनी है। तो यानी अगर हम टोटल देखें इस तरह से आधा इंच मार्जिन छोड़ के और इधर ये तो साढ़े तेरह इंच हमने इसका शोल्डर कट करना पड़ेगा, लेकिन हमने इसको बारह इंच में ही कट करना है। बारह इंच हमने तीरा रखना है और ये इनर वाला कुर्ता है, ठीक है। तो हमने कैसे करना होता है, देखिए सबसे पहले मैं इनर दिखाता हूँ। इसका ये जो इनर है ये मैं कट कर चुका हूँ, ये देखिए, और इसका मैंने तीरा रखा है गले के डिपनेस के हिसाब से। गला डिप क्योंकि बैक का आठ इंच है, तो अगर मैं ज़्यादा यहाँ से तीरा कट कर दूंगा तो कंधे गिरेंगे, तो उस मेथड के हिसाब से ये मैंने छः इंच कट किया। तो छः इंच में ही मैंने इसको कन्वर्ट करना है इस गले को। तो वो कैसे करना होता है, चलिए सबसे पहले इसकी गहराई में कट कर लेता हूँ इनर की, क्योंकि मैंने एक साथ ही कट किया है फोल्ड करके। इसको रखते हैं और मैं बताता हूँ कि ब्रॉडनेस कैसे कम की जाती है, चाहे ब्लाउज हो सूट हो, जब भी आपके सामने कुछ ऐसी पोजीशन होगी। तो ये सेमी स्टिच है, चलिए इस पहले इसको हम अलग कर लेते हैं। अब इस पे हम प्रेस लगा लेते हैं, ये रिंकल जो है इनको हम निकाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से पहले हम ये बैक पोर्शन को बिछाएंगे, अब इसको हम फ्रंट पोर्शन को ऐसे बिछाएंगे, देखिए इस तरह से। इसका सेंटर कर लेंगे, जहां भी इसका सेंटर आ रहा होगा।
तो देखिए मैंने ये इस तरह से बिछा लिया है और इसकी जो ब्रॉडनेस है गले की वो देखिए वो आ रही है सात इंच और हमने कितनी करनी है, देखिए अगर हम यहाँ पे इस इनर को ऐसे रख के कट करते हैं तो ये यहाँ सिलाई में वर्क भी चला जाएगा, ठीक है। और गला जो पलटा जाएगा ये इतना यहाँ पे प्लेन आएगा, यानी ये एरिया ये प्लेन रहेगा ऐसे। मगर हमने बिल्कुल जड़ से लेना है, ये वर्क भी हमने पूरा लेना है। तो हमने क्या करना है अब देखते हैं। इसको देखिए ऐसे करना है आपने, ये यहाँ पे ये हमने यहाँ पे निशान लगाया ऐसे, और ये जो कुटका है इस निशान पे ऐसे मिला देना है, ये ऐसे, और पूरे स्तर को हमने ऐसे जो लाइनिंग है इसको बिछा देना है। यहाँ से देखिए नीचे तक मैंने इसको बराबर ये बिछा दिया है। तो ये देखिए इतना हमारा ये फालतू है, लगभग ये एक सवा इंच ये फालतू है। अभी हम यहाँ पे अगर लेते हैं, देखिए आधा इंच दबने के बाद ये फ्लावर भी हमारा पूरा आ जाएगा। तो यानी आपने टोटल करना क्या है, जो ये फालतू है इस तरह से आपने निशान लगाना है, एक इंच हो, सवा इंच हो, डेढ़ इंच हो, डेढ़ इंच तक आप आराम से कम कर सकते हैं ब्रॉडनेस अगर ज़्यादा हो तो। अब क्या करना है, बैक में हमने ऐसा नहीं रखना है, तो इसको हमने ऐसे फोल्ड करना है इस तरह से और यहाँ तक, ये देखिए, और इस पर सिलाई लगानी है। पर हम अभी कटिंग कर रहे हैं, सिलाई हम बाद में लगा देंगे, मैं समझा रहा हूँ सिर्फ आपको। इसको देखिए मैंने प्रेस से इसको ऐसे सेट कर लिया, यानी मैंने इसकी ब्रॉडनेस यहाँ से कम कर दी, ठीक है, यहाँ से मैंने इसकी ब्रॉडनेस कम कर दी है। अब हमने इस बैक के पोर्शन से इसको देखिए ऐसे मिलाना है, ऐसे, ठीक है, ये ऐसे हमने बैक के पोर्शन से इसको मिलाना है। और ये यहाँ से, ये देखिए यहाँ से थोड़ा इसको पीछे रखना है, यानी ये हमने यहाँ पे सिलाई लगानी है यहाँ से और यहाँ तक। तो ये ब्रॉडनेस हमारी कम हो गई। अब हमने इसके ऊपर ये अस्तर रखा, अब हम इसकी कटिंग करेंगे। ये देखिए पूरा ये मैंने बिछा दिया है, देखिए ये देख सकते हैं यहाँ तक पूरा ये बिछ चुका है।
तो ये भी हमने कम कर दिया। तो इस तरह से ही आप एक इंच, डेढ़ इंच जितना भी आपका फालतू आ रहा हो, इस तरह से आपने सिर्फ डिपनेस तक ऐसे इसको क्रॉस करना है, इस तरह से, इस तरह से दबाना है। और कारीगर अगर आपके यहाँ पे हैं, कारीगर को बोलना है भाई इसको सिलाई लगा के इसकी ब्रॉडनेस कम कर देना। तो ये जब निशान वो कारीगर देखेगा या आप खुद भी बनाएंगे तो इसको आप समझ जाएंगे और यहाँ से यहाँ तक पहले सिलाई लगा लेंगे, उसके बाद इनर को खोल के ऐसे इस पर सिलाई करेंगे तो बिल्कुल बराबर आ जाएगा। तो ब्रॉडनेस कम करने का ये है अच्छा तरीका, ठीक है। तो मैंने इसलिए आपको समझाया ताकि आपको भी ये ट्रिक पता होनी चाहिए। तो अब इसकी हम कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए कुटका लगाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये कुटके से कुटका यहाँ पे मिल जाएगा, इसको कट कर लेते हैं। तो ये सूट हमारा कट हो चुका है। तो फ्रेंड्स देखिए ये ट्रिक होती है इस तरह से। तो अब जब हम इसको खोलेंगे यहाँ पे तो ये इसका शोल्डर बिल्कुल बराबर आ जाएगा। अभी दिखाता हूँ आपको। जब हम इसको अस्तर को लगाएंगे, देखिए ये ऐसे, पहले हम यहाँ पे देखिए सिलाई लगाएंगे। देखिए हमने ये इतना कम कर दिया है, ठीक है, इस तरह से। अब हम इसको रखेंगे फ्रंट वाले पोर्शन को और ये यहाँ पे इस तरह से इसको रख के सिलाई लगाएंगे बीचों बीच सेंटर। ये देखिए बिल्कुल तीरा, यानी शोल्डर बिल्कुल बराबर आ रहा है। ये देखिए इस तरह से ये बिल्कुल बराबर आ गया। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में छोटी सी ये जानकारी थी। आप ये ट्रिक ब्लाउज में, सूट में इस तरह से यूज कर सकते हैं, क्योंकि जो ब्राइडल लहंगों के ब्लाउज भी आते हैं या सूट बहुत महंगे महंगे सूट आते हैं, उनमें भी कभी-कभी जो है गले बहुत ज़्यादा डीप, बहुत ज़्यादा ब्रॉड आ जाते हैं। तो ब्रॉडनेस कम करने का ये बहुत अच्छा तरीका है। आप इसको यूज कर सकते हैं इस ट्रिक को और इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, आज की वीडियो में छोटी जानकारी थी। वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करके बेल बटन भी दबा दीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसकी जानकारी आपको मिलती रहे।